तो मूवी की सुरुवात होती है एक आधी रात से जहां पर हम इस मूवी के मेन करेक्टर यानि सैम फिलिन को देखते हैं जो कि अपने पिता कैविन फिलिन से बाते कर रहा होता है सैम के पिता उसे यंत्रजाल यानि एक ऐसी दुनिया के बारे में भताते हैं जो कि कैविन दुआरा बनाई गई थी वे उन्हें कहते हैं कि वो दुनिया काफी सुन्दल थी और साथ ही खतरनाक भी सैम के पिता उसे ये भी कहते है कि वे वहाँ ट्रोन से मिले जो कि इंसानों के लिए लड़ता है वे कहते हैं कि ट्रोन ने उससे कुछ ऐसी चीजे बताई जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता जैसे डिस्क से लडाई करना वहाँ कैविन ने एक ऐसी बाइक चलाई जो कि लेजर की पटडियों पर दोड़ती है कैविन सैम को कहते हैं कि उन दोनों ने मिलकर प्रोग्रामस और इंसानों के लिए यंत्रजाल की एक नई दुनिया बनाई साथ ही वो ये भी कहता है कि वो हमेशा वहाँ नहीं रह सकता जिसकी वज़े से उन्होंने वहाँ अपना एक हमसकल बनाया जो कि इंसानों की तरह सोच सकता है और साथ ही चीजों को समझ भी सकता है जिसका नाम उन्होंने क्लू रखा है वही पर कैविन अब सैम से बात करने के बाद काम पर जा रहा होता है लेकिन काम पर जाने से पहले वो सैम से कहता है कि कल हम दोनों वीडियो गेम्स खेलने के लिए जाएंगे और ये कहने के बाद वे वहाँ से चले जाते हैं और अगले दिन हम देखते हैं कि न्यूज में ये बताय जा रहा होता है कि एनकॉम कमपनी के CEO केविन फ्लेन लापता हो गए हैं और साथ ही न्यूज में कैविन की लाइफ के बारे में बताते हैं कि 1985 में उसकी वाइफ की अचानक से मोथ हो गई थी और उसके बाद वे अपने बेटे के साथ ही रहने लगे थे अब एनकॉम कंपनी के सभी मेंबर्स ने ये एलान किया कि कैविन के पार्टनर एलन ब्रैडली से कारोबार वापिस लिया जाता है वही पर कैविन के दोस्त ब्रैडली का ये मानना है कि कैविन लापता नहीं है बलकि एक ऐसा सपना साकार करने में लगा है जो कि इंसानों की जिन्दगी को बदल देगा वही पर हम देखते हैं कि सैम अपने दादा दादी की देख रेक में रहता है और वो अपने पिता को काफी मिस भी करता है लेकिन उसके पिता कैविन का अभी भी कोई पता नहीं चलता गाइस अब यहां पर मैं आपको थोड़ा सा बीच में रोक कर कुछ important चीज़े बताना चाती हूँ ताकि आप इस वीडियो को अच्छी तरह से समझ सकें दरसल सैम के पिता कैविन ने कम्प्यूटर्स की मदद से एक ऐसी दुनिया बनाई थी जो की काफी advance होती है जिसे वो एक तरह से यंत्रे जाल के नाम से बुलाते थे और साथ ही kita iki7ज हम अपनी मूवी की तरव बढ़ते हैं जहां पर हम देखते हैं कि सैम अब बड़ा हो चुका और अब वो अपने डैड की बायक लेकर अंठों कम्पनी की तरव जाता है और वहां पहुंछने के बाद वो चुपके से एंठों कंपनी के गट पर लगे security सिस्टम को हैक क के अंदर server room में चला जाता है और तभी वहाँ एक guard Sam को camera में देख लेता है और उसे ढूंदने के लिए server room में आ जाता है लेकिन जब तक वह guard Sam के पास पहुचता तब तक Sam system को hack करके एनकॉम OS 12 को इंटरनेट पर अपलोड कर देता है जिससे कि वो सभी के लिए फ्री हो जाए और जब ये बात वहां के सभी मेंबर्स को पता चलती है तो वे काफी गुसा होते हैं लेकिन ब्रैडली अंदर ही अंदर खुस होता है वही पर वो गार्ड सैम का पीछा करते करते उ जहां पर सैम उससे कहता है कि वो इसका मालिक है और ये कहने के बाद वो उस बिल्डिंग से जंप लगा देता है और अपना पैरसूट खोल देता है लेकिन उसका पैरसूट एक जगह अटक जाता है और पुलिस उसे पकड़ लेती है लेकिन बाद में उसे छोड़ दिया ज मिला है सैम उसे कहता है कि उसके पिता या तो मर चुके हैं या तो कहीं एस कर रहे हैं लेकिन ब्रैडली उसे समझाते हैं और उसे वीडियो गेम की मार्किट की चाबिया दे देते हैं वे सैम को वहां जाने की कहते हैं और अब यह सब कहने के बाद ब्रैडली वहां से चले जा सेम उस वीडियो गेम के पास जाता है और उस वीडियो गेम में कोईन डालता है लेकिन कोईन वापिस बाहर आ जाता है जहां सेम को जमीन पे एक लाइन दिखाई देती है जिसे देखने के बाद वो उस गेम को वहां से हटा देता है और देखता है कि वहां से एक रास्ता की लेजर मसीन स्टार्ट हो जाती है और वो उस यंत्रेजाल में पहुंच जाता है वो यंत्रेजाल पूरी मसीनी दुनिया होती है जिसे देखकर सैम को उस पर यकीन नहीं होता तभी दो लोग आकर उसे पकड़ लेते हैं और उसे खेलने के लिए बाकी प्रोग्राम के साथ भेज देते हैं वहां सैम को खेलने के लिए तयार किया जाता है और खेलने के लिए उसे एक डिस्क दी जाती है जिसमें कि उसकी सारी ब्रेन मेमोरी रिकोर्ड होती है बाकी के प्रोग्राम के साथ सैम काफी अच्छे से खेलता है और सभी प्रोग्राम को नस्ट कर देता है अब सैम एक योधा जिसका नाम रिंजलर होता है उसके साथ खेलता है जो कि सच में ट्रोन होता है और सैम उससे हाल जाता है वो सैम को मानने वाला होता है कि तभी सैम की बोड़ी से खूर निकलता है और ये देखकर रिंजलर को पता चल जाता है कि ये प्रोग्राम नहीं है वो बताता है कि ये एक इनसान है क्लू इससे पूछता है कि अपनी पैचान बताओ तब सैम कहता है कि मैं कोई प्रोग्राम नहीं हूँ बलकि एक इनसान हूँ और मेरा नाम सैम फिलीन है और ये सुनने के बाद क्लू अपने लोगों को उसे अपने पास लाने के लिए कहता है जब क्लू सैम के सामने आता है तो सैम उसे देख कर कहता है डैड और तभी क्लू सैम की डिस्क लेकर उसे चेक करता है बट उसे वो नहीं मिलता जो वो चाता है सैम उसे कहता है कि लगता है कि आपको अपने बेटे से मिलकर कुछ खास खुशी नहीं हुई तब क्लू कहता है कि मैं तुमारा डैड नहीं हूँ मगर मुझे तुम से मिलकर बहुत खुशी हुई और ये सुनने के बार Sam समझ जाता है कि वो Clue है उसके डैड का हमसकल वही पर हम देखते हैं कि Sam को अब दुबारा से स्टेडियम में लाया जाता है लेकिन अब की बार उसका मुकाबला Clue के साथ होता है दो टीम के साथ गेम स्टार्ट होता है जिसमें की एक टीम क्लू की और दूसरी सैम की टीम होती है इन सब को लेजर इस्टिक दी जाती है जिसमें लगे बटन को प्रेस करने से ये लाइट साइकल में कनवर्ट हो जाती है जो की एक तरह से लेजर लाइन छोड़ते हुए चलती है और जो कोई भी उस लेजर लाइन के बीच में आता है वो डिस्ट्रोय हो जाता है इसी के साथ उनका मुकाबला लाइट साइकल द्वारा स्टार्ट हो जाता है लेकिन आखिर में वहां सैम और क्लू ही बचते हैं सैम की बाइक डिस्ट्रोय हो जाती है और अब क्लू सैम को मालने ही वाला होता है कि तब ही वहां एक लड़की आ जाती है जिसका नाम क्योरा होता है वो वहां से सैम को बचा कर ले जाती है क्योरा एक ISO होती है जिसे की सैम के डैड ने बचाया था और अब वो सैम को एक जगह पर ले जाती है जहां पर सैम अपने रियल डैड से मिलता है सैम के डैड अपने बेटे से मिलकर काफी खुश होते हैं और पूछते हैं कि तुम यहां तक कैसे पोचे तो सैम उनका जवाब देते हुए कहता है कि ब्रैडली दुआरा मुझे आपका मैसिज मिला था ये सुनकर वो काफी हैरान हो जाते हैं लेकिन वो उसे डिनर पर मिलने को बोल कर चले जाते हैं वही पर हम देखते हैं कि जब वे सबी डिनर कर रहे होते हैं तो तब सैम अपने पिता से केवर एक ही सवाल पूछता है कि आप वापिस क्यों नहीं आए कैविन उससे भताता है कि जब हमने ये दुनिया बनाई थी तो एक चमतकार हुआ था आइसोस जो की एक नए किसम का प्रोग्राम था वो अपने आप ही बन गए थे आइसोस के दुआरा एक परफेक् क्लू से मुकाबले में हाल जाता है तो वो उसे फोर्स करता है और उसका नाम और हूलिया बदल देता है जिससे कि सभी को ये विजवास हो जाए कि टोन अब नहीं रहा सैम के डैड उसे ये भी कहते हैं कि जब जब मैं उससे लड़ता था उसकी ताकत उतनी ही बढ़ जाती थी क्लू ने सभी आइसोस को खतम कर दिया लेकिन जब मैं बाहर निकलना चाता था तो देलीज बंद हो गई दरसल जिन मसीन और लेजर से सैम अंदर आया था वो बिना एलेक्रिसिटी के नहीं चल सकती और उसे शिर्फ 있nd बाहर से ही खोला जा सकता था इसलिए केवन दुबारा घर नहीं जा सका सैम कहता है कि अब डैलीज घुल चुकी है लेकिन कैविन उसे कहता है कि वो डैलीज सिर्फ 8 गंटों तक ही खुली रहेगी सैम अपने डैड को यहां से निकलने के लिए कहता है लेकिन उसके डैड उससे मना कर देते हैं और कहते हैं कि क्लू ऐसा ही चाहता है वो मेरी डिस्क के दुआरा इंसानी दुनिया में जाना चाहता है साथ ही वो ये भी कहते हैं कि वो मैसिस जो कि तुम्हें ब्रेडली से मिला था वो मैसिस भी क्लू ने ही भेजा था ताकि कोई अंदर आए और उस रास्ते को खोल दे अपने डैड को बचा कर ही रहूंगा और यह कहकर वो वहां से चला जाता है थोड़ी देर बाद क्योरा सैम के कमरे में जाकर उसे एक मैप देती है और कहती है कि यह वहां का मैप है जहां तुम्हें ज्यूज नाम का एक आदमी मिलेगा जो की पहले आइसोल्स के लिए लड़ कर सकता है सैम क्योरा से वो मैप लेकर तुरंत वहां से इबाइक लेकर निकल जाता है वहीं पर हम देखते हैं कि कैविन को अब सैम की चिंता होने लगती है जिसकी वज़े से अब वो सैम से मिलने के लिए उसके रूम में जाते हैं लेकिन सैम रूम में नहीं होता और यह द पहुचता है तो क्लू के गार्ड्स को उसकी इबाइक मिल जाती है जिसे वे क्लू के पास ले जाते हैं और अब जारवीज जो की क्लू के लिए काम करता था वो उस इबाइक को चेक करता है और उसे पता चल जाता है कि वो इबाइक कहां से आई है और ये जानने के बाद जैम उस जगह एक लड़की से मिलता है जिसका नाम जैम होता है जैम उसे कहती है कि अगर तुम्हें जूज से मिलना है तो पहले तुम्हें कैस्टर को मनाना पड़ेगा और यह सुनने के बाद सैम जैम के साथ कैस्टर से मिलने चला जाता है सैम से मिलने के बाद कैस्टर उसे एक अलग कमरे में ले जाता है जहां पर वो बताता है कि वो ही जूज है और ये जानने के पार सैम उससे कहता है कि मुझे दरवाजे तक जाना है दरशल जूज कलू के साथ سमझोता करना चाता था जिसकी वज़े से वो सैम को धोका देता यह और उस पर हमला कर देता है लेकिन सैम की किसमत काफी अच्छी होती है क्योंकि जब जूज के आदमी उस पर हमला कर रहे होते हैं तो तभी वहां क्योरा आ जाती है और उनसे लड़ने लगती है लेकिन इस लड़ाई के दौरान क्योरा का हाथ कर जाता है और तभी वहां कैवि को डिस्ट्रॉय करके वो डिस्क उससे चुरा लेता है वही थोडी देल बाद वहां क्लू भी पहुंच जाता है जूज उस डिस्क ayam वहां time bomb set कर देते हैं और वहां से चले जाते हैं उनके जाते ही विber सभी bombs blast हो जाते हैं जिसकी वजह से जूज और जाम मर जाते हैं सैम केविन और क्योरा दहलीच तक जाने के लिए एक लेजर पर चल लगाड़ी पर चड़ जाते हैं वही ठीक करते हैं क्योरा के सिस्टम को री स्टोर करते समय सैम को पता चलता है कि वो एक आइसो है और ये देखकर वो काफी हैरान हो जाता है कैविन कहता है कि क्योरा एक आखिरी आइसो है और इसलिए मैंने इसे क्लू से बचा कर रखा क्योरा को ठीक करने के बाद कैविन मेडिट तुम्हारे पिता के मुझ पर काफी एसान है वही पर हम देखते हैं कि जब दोनों बाते कर रहे होते हैं तो तभी उनका रास्ता बदल जाता है और उस जगह पर पहुंचते हैं जहां पर क्लू की सेना होती है वहां पहुचने पर कैविन को पता चलता है कि क्लू नए परोग्राम आ जाता है जो की उसे पकड़ लेता है और उसे कर लेता है उस प्रोग्राम को देखकर कैविन को पता चलता है कि ये जो नहीं अबगत वेर्टाने के लिए च्पक्रिते हैं जहाहां पर क्लू अपने सेना को पिर्थवी पर ले जाने और उस पर राज करport वादा करता है और जब वह अपने सेना को संभोजित कर रहा होता है तो तभी केविन को तो वहाँ डिक दिखाई देती है जिसे देखकर वह समझ जाता है कि क्लु को बरी दुन्या में जाने का रास्ता पता चल गया है तभी सैम केविन से कहता है कि आप फ्लाइंग डैक पर एक सवारी के साथ मेरा इंतजार करना मैं क्योरा और डिस्को लेकर आ रहा हूं यह सुनने के बाद उसके डैड काफी कन्फ्यूज हो जाते हैं और उससे पूछते हैं कि तुम आकिर करने क्या वाले हो तो सैम कहता है कि मैं इक इनसान हूं मैं कुछ भी कर सकता हूं और ये कहने के बाद सैम वहांसे चला जाता है सैम वहान जाकर सारे प्रोग्रम को डिस्टोए निकाल लेता है और साथ ही वह क्लू के आदमी maintenant क्योरा के बारे जाता है वहीं पर हम देखते हैं कि जब सैम उस डिस्क को निकाल रहा होता है तो तभी अलारम की वज़े से क्लू को उसका पता चल जाता है जिसकी वज़े से वो अपनी टीम को लेकर उन सभी का पीछा करता है और उन पर हमला करने लगता है लेकिन तभी सैम भी उस जैट की म टक जाता है और वो इंसानों के लिए लड़ने लगता है ट्रोन क्लू पर हमला कर देता है लेकिन क्लू काफी ताकतवर होता है जिसकी वज़े से वो ट्रोन को माल देता है वहीं दूसरी तरफ वे तीनों वहां देलीज तक पहुंच जाते हैं लेकिन जब तक वे उस देलीज बनाएंगे लेकिन तुमने वादा तोड़ दिया कैविन उससे कहता है कि तुम कुछ नहीं समझ रहे हो जैसे कि मैं नहीं समझा था तुम्हें बनाते वक्त वो क्लू से माफी मांगता है लेकिन क्लू उस पर हमला कर देता है और तभी क्योरा सैम को लेकर निकल जाती है और र एसल कैविन को पता था कि फ्यूचर में कुछ ऐसा हो सकता है जिसकी वज़े से उन्होंने पहले ही अपने डिस्क क्योरा को दे दी थी और ये देखने के बाद क्लू कैविन से पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया तो कैविन उसका जबाब देते हुए कहता है कि वह मेरा ब की तबी कलू बी उनके पीछे आजाता है। जिसे डेकर कैविन काफी घबड़ अौर अपनी पूरी सकती से के कुल को अपनी और खीचता है और उसे अपने अंदर समा लेता है जिसकी वजन से वहां एक बहुत बड़ा अंकल मिलते है और वो उनре से कहता है कि आप सही थे और आप आज से एनकोम कंपनी के चेयर्मैन है और I'm कल से कंपनी जोईन कर रहा हूं और यह कहने के बाद वो वहाँ से बहारा जाता है जहां उसे क्योरा मिलती है जो जो कि उसका इंतजार कर रही होती है वही पर हम देखते हैं कि सैम उसे एक असली सुरज दिखाता है जो कि काफी सुन्दर होता है और उसे देखकर क्योड़ा काफी खुस होती है इसी के साथ हमारी मुवी यहां खतम होती है गाइस अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट जरूर करें और सस्क्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में थैंक्यू